गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं सभी? आई होप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो लास्ट टाइम हमने जो वो, जो सैनिक स्कूल का जो पेपर हुआ एंट्रेंस एग्जामिनेशन 2023 फॉर सिक्स क्लास, तो उसको जो हमने डिस्कस मैथ्स वाले जो भी पार्ट है उसको डिस्कस हम लोग कर रहे हैं अभी। तो उसमें जो एक क्वेश्चन था रोमन नंबर से रिलेटेड, तो उसमें जो वो आ, मैंने आपको बोला था कि नेक्स्ट पार्ट में सबसे पहले हम रोमन नंबर के बारे में कुछ फैक्ट्स, कुछ जानकारी जो वो कलेक्ट करेंगे, तो उसके बारे में पहले डिस्कस करते हैं, फिर जो वो अगले वाले क्वेश्चन को लेते हैं। तो रोमन नंबर के बारे में आपको पता होना चाहिए रोमन नंबर क्या होते हैं। जैसे कि यहाँ पे लिखा है कि रोमन अंक प्राचीन रोमन प्रणाली के आधार पर संख्यात्मक अंक की प्रणाली में प्रयुक्त प्रतीक है। तो आपको ये वाले प्रतीक पता होना चाहिए। आई को वन बोलते हैं, वी को फाइव फाइव बोलते हैं, एक्स को जब हम लोग टेन बोलते हैं, एल को फिफ्टी बोलते हैं, सी को हंड्रेड बोलते हैं, डी को जब हम लोग फाइव हंड्रेड बोलते हैं और एम को हम थाउजेंड बोलते हैं। जो यहाँ पे लिखा है रिस्पेक्टिवली वन फाइव टेन के लिए जो वो ये खड़े हैं, ठीक है। इसके बारे में और भी आपको जानने को मिलेगा। फिलहाल आपको अगर ये पता है तो आप थाउजेंड तक बड़े आराम से लिख सकते हैं। अगर आपको जब वो वन से लेकर के नाइन तक भी पता है और कुछ रूल्स अगर आपको पता है, जैसे अगर मैं लिखूँ एम, अगर मैं एम के आगे कुछ लिखूँ, जैसे एम के आगे जो वो आ, मैंने लिख दिया एम को, हाँ देखिए एम को क्या बोलते हैं, एम को बोलते हैं थाउजेंड। अगर एम के आगे मैंने सी लिखा ना, सी का मतलब होता है हंड्रेड। अब आगे लिखा तो इसकी वैल्यू बढ़ा देगा, कितनी बढ़ाएगा, हंड्रेड। तो थाउजेंड प्लस हंड्रेड कितना हो जाएगा, इलेवन हंड्रेड हो जाएगा, ठीक है। अगर मैं जो वो एम के पीछे लिखता, जैसे एम के पीछे मैंने सी लिखा, सी एम, तो सी अगर मैंने पीछे लिखा, ये बड़ा नंबर है, बड़े नंबर के पीछे लिखा मैंने, तो ये जो इसकी वैल्यू घटा देगा, कितनी घटाएगा, वो घटाएगा जितना है सी का, सी किसको डिनोट करता है, सी डिनोट करता है हंड्रेड को, तो थाउजेंड में से हंड्रेड माइनस हो गया, बन गया नाइन हंड्रेड, ठीक है। तो ये आपको पता था मेरे ख्याल से पहले। यहाँ पे लिखा है नेक्स्ट कि रोमन अंक आज के लिए क्या उपयोग किए जाते हैं। तो आज रोमन अंकों के उपयोग के उदाहरणों में पुस्तक अध्यायों का अर्थ, प्रत्येक वर्ष के राष्ट्रीय फुटबॉल लीग सुपर बाउल का शीर्षक और साथ ही ग्रीष्मकालीन और शीतकालीन ओलंपिक के शीर्षक और घड़ी के चेहरों पर घंटों का अंकन कर शामिल है, ठीक है। घड़ी में भी आप देखेंगे तो वहाँ पे भी कई बार जो रोमन में लिखा होता है, ठीक है, ऐसे लिखा होता है, फिर यहाँ पे टू, फिर यहाँ पे थ्री, तो ऐसे भी कई घड़ियाँ आपको मिल जाएगी। नेक्स्ट है रोमन अंक कैसे काम करते हैं, तो जो मैंने आपको बताया वही यहाँ पे लिखा भी है कि आगे लिखने के बराबर या अधिक मूल्य के लिए दूसरे के बाद रखा गया जो प्रतीक है वो उसके बड़े मूल्य के प्रति पहले रखा गया प्रतीक उसके घटा देता है मूल्य को, ठीक है। आप इंग्लिश में भी इसको पढ़ सकते हैं। अगर मैं इंग्लिश में करूँ तो आपको जो कुछ इस तरह से दिखेगा। नेक्स्ट है where do Roman numeral come from, तो रोमन न्यूमरल जो वो कहाँ से आए हैं। As in all such matters the origin of the Roman numeral system of numerical notation of occurs, although the changes in their form since the third century BCE are well known, Roman numeral were likely developed as a result of a need of common method of counting in order to better conduct trade. ठीक है, तो आप इसको जो हिंदी में भी यहाँ पे देख सकते हैं। नेक्स्ट इसने लिखा है कि रोमन, क्या रोमन अंक सीखना अभी भी महत्वपूर्ण है? तो बिल्कुल सही बात है, अभी भी सीखना जो वो जरूरी है। यहाँ पे लिखा है प्रयोग प्रयुक्त कोई भी प्रतीक प्राचीन रोमन प्रणाली पर आधारित संख्यात्मक अंक की प्रणाली प्रतीक I P X L C D. अच्छा, एक बात जो मैं आपको बताना भूल गया, जब एम के ऊपर ना बार लग जाए, जैसे या किसी के भी ऊपर बार लग जाए, जैसे मैंने टू के ऊपर जो बार लगा दिया, तो ये जो बार है इसका मतलब है कि जिसके ऊपर बार लगा है वो दो, सॉरी दो नहीं, एक हज़ार से मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो टू मल्टीप्लाई बाई थाउजेंड, जैसे ही बार लगा इसके ऊपर तो ये जो टू थाउजेंड बन जाएगा, ठीक है, टू थाउजेंड। अब आप बोलेंगे कि थाउजेंड को हम लोग एम बोलते हैं, अगर मैं एम के ऊपर ही बार लगा दूँ तो थाउजेंड से मल्टीप्लाई हो जाएगा थाउजेंड भी, थाउजेंड में होती है थ्री जीरो, ठीक है, तीन जीरो और चिपका दूँ इसके साथ, और टोटल हो गया सिक्स जीरो, और सिक्स जीरो होती है टेन लाख में, तो टेन लाख मैंने लिख लिया, ठीक है। बस आपको कुछ रूल्स पता होने चाहिए और आप जो बहुत बड़े बड़े नंबर भी जो वो बना सकते हो। नेक्स्ट लिखा है यहाँ पे, ये तो आपको पता होगा, ठीक है, जैसे सी डी, तो ये आपको मैंने बता दिया, डी से सी माइनस हो गया, डी मीन्स फाइव हंड्रेड, तो फोर हंड्रेड बन गया। एक्स एल, एल होता है फिफ्टी, एक्स टेन माइनस हो गया क्योंकि पीछे लिखा है, ठीक है। <clears throat> अच्छा, यहाँ पे बार के बारे में भी लिखा है, देखिए किसी संख्या पर रखा गया बार उसके मान को एक हज़ार से गुणा करता है, तो ये भी आपको मैंने आपको बता दिया। नेक्स्ट वो यहाँ पे लिखा है रोमन संख्याएं, अरबी में जो वो जैसे वन टू थ्री, रोमन में मैं, द्वितीय तृतीय, ठीक है, तो इसको भी आप पढ़ सकते हैं। चतुर्थ हो गया, वी हो गया, छठी सातवीं आठवीं नौवीं, एक्स ग्यारहवीं बारहवीं तेरहवीं, ठीक है, तो यहाँ पे जो वो सभी नंबर लिखे हुए हैं। अब बात करते हैं अपने नंबर की, जिसमें हमने जो वो थोड़ा सा बोला था कि उसके बारे में डिस्कस करेंगे। जैसे 99 था, तो आप बोलते हैं 99 को अगर हम ध्यान से देखेंगे तो इसको मैंने बोला था कि इसको क्यों नहीं लिखा जा सकता। जैसे अगर मैं 100 में से वन माइनस करूँ तो सी, सी बोलते हैं 100 को, तो माइनस करने के लिए एक पीछे लगाएंगे आई सी, तो आई सी जो वो 99 को नहीं लिखा जाता है, ठीक है। तो आ, क्योंकि इसका जो तरीका है ना लिखने का वो ये है कि जैसे आप जैसे 99 लिखा तो आप इसकी जो वो जैसे आप एक्सपेंडेड फॉर्म में लिखते हैं तो वैसे आपको करना पड़ेगा। जैसे नाइन की जो प्लेस वैल्यू है वो 90 है, ठीक है, प्लस और nine ninety, ninety plus nine, तो ऐसे लिखेंगे इसको एक्सपेंडेड फॉर्म में, तो बिल्कुल वैसे ही इसको जो वो लिखा जाता है, ठीक है। आप जो वो तीन बार से, जैसे मैं एम को जो वो थाउजेंड बोलूँगा, एम दो एम हो गए तो ये प्लस हो जाएगा, थाउजेंड थाउजेंड टू थाउजेंड हो गए, और अगर एक और एम लगा दूँ तीन बार, मैक्सिमम थ्री टाइम्स तक, चार बार नहीं आप रिपीट कर सकते, ये भी जो उसका रूल है। तो वैसे जो यहाँ पे भी लिखा है देखिए नाइन्टी नाइन्टी प्लस फोर, तो वैसे ही आपको करना पड़ेगा, ना कि आपको जो वो माइनस करना है, ठीक है। सी में से अगर वन माइनस किया तो ये जो वो नाइन्टी नाइन तो बना रहा है, लेकिन ये जो कोई ऐसा रूल है नहीं, ठीक है। तो चलिए आते हैं अपने क्वेश्चन पर। तो हमारा जो लास्ट क्वेश्चन था वो था कि फोर्टी सेवन था, which of the following is the correct representation of ninety nine, तो इसका सही आंसर हो जाएगा एक्स सी आई एक्स, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन भी रोमन से ही रिलेटेड है, वैल्यू बोला है इसने निकालने के लिए, तो यहाँ पे जो इनकी वैल्यू पहले देखते हैं। एम को हम लोग थाउजेंड बोलते हैं, एक्स एल जो वो फोर्टी होता है, ठीक है, तो एम मतलब कि थाउजेंड और प्लस हो जाएगा इसमें फोर्टी, और यहाँ पे है टू मतलब कि two, one thousand plus forty plus two, तो ये बन जाएगा वन थाउजेंड फोर्टी टू, ठीक है। इसको मैं याद रखूंगा ऐसे ही, वन थाउजेंड फोर्टी टू बन गया, one thousand forty two. Next इसमें क्या है, सी एक्स, सी का मतलब होता है हंड्रेड और एक्स सी, देखिए सी का मतलब जो वो हंड्रेड होता है, यहाँ पे जो वो एक्स सी है, तो एक्स मतलब कि ये तो नंबर जो वो एक्स सी पढ़ेंगे इसको, एक्स सी जो वो नाइन्टी होता है, ठीक है, तो हंड्रेड प्लस नाइन्टी और आई वी क्या होता है, वी होता है पाँच और आई मतलब कि फोर, वन हंड्रेड नाइन्टी फोर बन गया, क्या बन गया, वन हंड्रेड नाइन्टी फोर, ठीक है, वन हंड्रेड नाइन्टी फोर।
नेक्स्ट है यहाँ पे एल एक्स ट्रिपल आई है, ठीक है। एल को बोलते हैं हम लोग फिफ्टी, एक्स जब इसमें जुड़ गया तो फिफ्टी प्लस टेन हो गया हमारा सिक्सटी, और सिक्सटी और तीन है आगे सिक्सटी थ्री, सिक्सटी थ्री। अब इन सभी को प्लस करना था हमने, तो मैं साइड में प्लस कर लेता हूँ। वन हंड्रेड फोर्टी टू है यहाँ पे, और इसमें प्लस करना है हमने one ninety four, one ninety four, और मैं कुछ और कलर से वाइट से लिख रहा हूँ, वन, ये वाइट, यस वन नाइन्टी फोर, और यहाँ पे है सिक्सटी थ्री, तो सिक्सटी थ्री, ठीक है। इसको प्लस करने के बाद जो आ जाएगा यहाँ पे फोर और two six seven eight nine, और यहाँ पे आ जाएगा नौ और छः कितना होता है फिफ्टीन, फिफ्टीन और फोर नाइनटीन, नाइनटीन और एक जो वो हमारे पास शायद कैरी नहीं थी, ठीक है, कैरी नहीं थी, आ, तो यहाँ पे हो जाएगा सिक्सटीन, सिक्सटीन और फोर फिफ्टीन, सॉरी फिफ्टीन और फोर नाइनटीन, तो नाइन यहाँ पे आ गया। आ, अब जो वो एक कैरी आगे जाएगी तो यहाँ पे वन है, यहाँ पे हो जाएगा टू और यहाँ पे वन, ट्वेल्व नाइन्टी नाइन। तो ट्वेल्व नाइन्टी नाइन जो वो देखेंगे कि आ, कौन जो वो ट्वेल्व नाइन्टी नाइन बना रहा है, बारह सौ निन्यानवे। तो सबसे पहले तो मैं इसको एक्सपेंडेड करके लिख लेता हूँ, ट्वेल्व नाइन्टी नाइन लिखना है हमने, तो इसको मैं लिखूंगा वन थाउजेंड, ठीक है, one thousand plus two hundred, मैं प्लेस वैल्यू लिख रहा हूँ, टू की लिख ली मैंने, देखिए टू हंड्रेड और नाइन की लिख दी मैंने नाइन्टी और नाइन यहाँ पे हो जाएगा, बस ये लिखना था। वन थाउजेंड को बोलते हैं हम लोग एम, टू हंड्रेड को बोलते हैं हम लोग सी सी, और यहाँ पे नाइन्टी को हम लोग बोलते हैं, देखिए नाइन्टी को हमने अभी बोला एक्स सी, तो एक्स सी, और यहाँ पे हो जाएगा नाइन को आई एक्स, ठीक है। तो M C C X C I X, M C C X C I X, तो मेरे ख्याल से यहाँ पे कोई ऑप्शन मुझे नहीं मिल रहा है। M C C X C I X, M C C यहाँ पे है डबल सी, लेकिन आगे जो वो कुछ और ही है, तो इसका मतलब है यहाँ पे भी ऑप्शन में गड़बड़ हो सकती है, या तो हमें एक बार फिर से जो वो चेक करना पड़ेगा कहीं हमने तो गड़बड़ नहीं की है। वैसे अगर ट्वेल्व नाइन्टी नाइन बन रहा है तो ऑप्शन में यहाँ पे ट्वेल्व नाइन्टी नाइन है नहीं, ठीक है। बाकी आप जो फिर से जो इसको चेक कर सकते हैं कि ये जो हमने आ, ओ सॉरी यहाँ पे जो गड़बड़ हुई हमारे से, देखिए देखिए गड़बड़ क्या की हमने, यहाँ पे बीच में माइनस था, तो ऐसी गड़बड़ जब आपको नहीं करनी है, मैं जल्दबाजी में जो ऐसे आ, कर रहा था तो गड़बड़ हो जाती है। देखिए माइनस करना है तो इसका जो आंसर आ रहा था वो कितना आ रहा था, एम एक्स, मैं फिर से लिख लेता हूँ, एम एम का मतलब था थाउजेंड, एक्स एल का मतलब था फोर्टी, वन थाउजेंड फोर्टी टू आ रहा था, तो चलो मैं यहाँ पे वन थाउजेंड फोर्टी टू लिख लिया, वन थाउजेंड फोर्टी टू। अगर मैं इसको देखूँ C X C I V, C का मतलब है हंड्रेड, ये तो चलो प्लस सी करना है तो हंड्रेड, और यहाँ पे एक्स सी मतलब कि नाइन्टी और फोर, वन हंड्रेड नाइन्टी फोर, तो वन हंड्रेड नाइन्टी फोर जो वो ये दोनों तो प्लस करनी थी, तो इन दोनों को मैं पहले ही प्लस कर लेता हूँ। चार और पाँच छः, चार पाँच छः हो गया यहाँ पे, और नाइन और फोर थर्टीन, और यहाँ पे एक कैरी टू हो गया, और ट्वेल्व थर्टी सिक्स आ रहा है, कितना आ रहा है, ट्वेल्व थर्टी सिक्स बन रहा है। और ट्वेल्व थर्टी सिक्स अब मैं इसको निकाल लेता हूँ एल एक्स ट्रिपल आई, इसका क्या मतलब है, एल का मतलब होता है फिफ्टी, सिक्सटी, ए है सिक्सटी थ्री, तो ये माइनस करना है सिक्सटी थ्री यहाँ पे, ठीक है। तो इसको मैं माइनस करूँ तो सिक्स में से थ्री माइनस हुआ तो ये आ जाएगा थ्री, और यहाँ पे थर्टीन में से सिक्स माइनस होगा क्योंकि एक बोरो लेना पड़ेगी, हाँ तो छः सेवन, ठीक है। तो थर्टीन में से सिक्स माइनस हुआ तो यहाँ पे आ जाएगा सेवन, और यहाँ पे क्योंकि एक बोरो ले ली थी तो यहाँ पे बचा वन, तो यहाँ पे आ जाएगा eleven, eleven seventy three, eleven seventy three जो वो देखते हैं कौन बना रहा है, इलेवन सेवेंटी थ्री, तो यहाँ पे आ जाएगा वन थाउजेंड हाँ प्लस वन हंड्रेड, मैं प्लेस वैल्यू लिख रहा हूँ एक्सपेंडिंग फॉर्म में, प्लस सेवेंटी प्लस थ्री, ठीक है। वन थाउजेंड को हम लोग बोलते हैं एम, हंड्रेड को बोलते हैं सी, सेवेंटी को बोलते हैं X, sorry L, X sixty हो गया, एक और एक्स वो सेवेंटी हो गया, और थ्री मतलब कि ट्रिपल आई, तो ये बना है M C L X X triple I. तो फर्स्ट ऑप्शन में ही हमारा आंसर जो वो मिल चुका है हमें। तो ये जो वो ऐसे करना होता है बिल्कुल, मतलब रोमन नंबर के बारे में आपको यहाँ पे पता होना चाहिए। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था। नेक्स्ट इसने बोला है कि name the type of an angle whose measure is twenty nine more the more than the difference of one thirty six and seventy seven. ठीक है, काफ़ी अच्छा जो वो कंफ्यूज करके जो वो क्वेश्चन बनाया है इसने। इन क्वेश्चन को करने के लिए आपके अंदर जो वो पेशेंस होना चाहिए, ठीक है। जल्दबाजी में करेंगे तो आंसर गलत हो जाएगा। देखिए सबसे पहले तो आपको ये पता हो कि जीरो और नाइन्टी के बीच बिटवीन जो नंबर होते हैं वो होते हैं एक्यूट एंगल, और नाइन्टी डिग्री को आपको बोलते हैं राइट एंगल बोलते हैं। नाइन्टी और वन एटी के बीच वाले होते हैं ऑब्ट्यूस एंगल, ठीक है। और वन एटी से आगे वन एटी को स्ट्रेट एंगल बोलते हैं। वन एटी से आगे और थ्री सिक्सटी से पीछे वो होते हैं रिफ्लेक्स एंगल, और three sixty is the full angle या कंप्लीट एंगल, ठीक है। तो यहाँ पे इसने बोला है कि आप जो वो उस एंगल एंगल का मेजर जो वो ट्वेंटी नाइन ज़्यादा है, ट्वेंटी नाइन ज़्यादा तो बाद में करेंगे, पहले इसने बोला डिफरेंस, डिफरेंस जो यहाँ पे आएगा उसमें ट्वेंटी नाइन जो वो ज़्यादा करना है आपने, मतलब कि ऐड करना है। तो वन थर्टी सिक्स और सेवेंटी सेवन का डिफरेंस मतलब कि माइनस कर दो, वन थर्टी सिक्स में से सेवेंटी सेवन माइनस किया मैंने, तो यहाँ पे आ जाएगा, आ, मैं रेड से लिखता हूँ, सिक्स तो छोटा है तो यहाँ से बोरो ले लिया, यहाँ पे बना सिक्सटीन, सिक्सटीन में से सेवन माइनस होगा तो एट नाइन टेन, ठीक है, और आगे सिक्सटीन तक जाएगा मतलब सिक्स, तो सेवन एट नाइन, ठीक है, सिक्सटीन में से सेवन माइनस होगा तो नाइन बचेगा, ठीक है। तो यहाँ पे, यहाँ पे थ्री था ना, यहाँ पे टू बचा है अब, तो ट्वेल्व में से सेवन माइनस कर देते हैं सीधी, तो ट्वेल्व में से सेवन माइनस हुए सात और पाँच होते हैं बारह, तो सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, तो यहाँ पे हो जाएगा फाइव, फिफ्टी नाइन आ रहा है। अब फिफ्टी नाइन जो वो आपको याद रखना है, तो यहाँ पे बन रहा था हमारा फिफ्टी नाइन, ठीक है। तो फिफ्टी नाइन, अब इसमें बोला कि ट्वेंटी नाइन मोर, मतलब फिफ्टी नाइन में ट्वेंटी नाइन प्लस करिए, फिफ्टी नाइन प्लस ट्वेंटी नाइन, तो यहाँ पे आ गया <coughs> सॉरी नाइन और नाइन हो गया एटीन, वो एट जो वो आगे चला गया, एक आगे चला गया, पाँच और दो होते हैं सात, एक आठ, तो एटी एट आ रहा है। एटी एट जो वो नाइन्टी से कम है, तो ये जो वो कौन सा एंगल है, ये एक्यूट एंगल है, ठीक है। अगर ये नाइन्टी हो जाता तो राइट एंगल होता, नाइन्टी से बड़ा होता तो ऑब्ट्यूस एंगल होता। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो हो जाएगा फर्स्ट एक्यूट एंगल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में इसने बोला कि which of the angles in the given figure is larger than two right angle, ठीक है। फिर से पढ़ते हैं, which of the angle in the given figure, कौन सा एंगल इस फिगर में जो वो larger than two right angle, two देखिए टू राइट एंगल क्या होता है, टू राइट एंगल का मतलब है नाइन्टी प्लस नाइन्टी, वन एटी, तो इसने बोला वन एटी से बड़ा कौन सा एंगल है, तो 180 से बड़ा तो मुझे तो एक ही दिखाई दे रहा है यहाँ पे जो आपको सी दिखाई दे रहा है, क्योंकि सी में आपको बताया कि 180 होगा ऐसे स्ट्रेट लाइन, अगर 180 से आगे चला गया तो ये रिफ्लेक्स एंगल बन गया और रिफ्लेक्स एंगल कुछ इस तरह से बताएगा, जैसे कि यहाँ पे शो भी किया इसने, तो सी ओनली सी, ठीक है, बाकी तो कुछ नहीं दिखाई दे रहा है हमें। Next, read the given statement and choose the right option. तो अच्छा क्वेश्चन है मुझे लग रहा है कि स्टेटमेंट ए में इसने बोला है कि all chord of a circle are diameter, सारे कॉर्ड जो वो डायमीटर नहीं हो सकते हैं। देखिए कैसे कॉर्ड जो वो डायमीटर को कॉर्ड हम लोग बोल सकते हैं, क्योंकि कॉर्ड की जो डेफिनेशन है वो इतनी सी है कि बाउंड्री पर दो पॉइंट को मिलाया जाए तो वो कॉर्ड हो जाता है। लेकिन डायमीटर की स्पेशल डेफिनेशन है कि वो कॉर्ड जो वो किससे होता हुआ जाना चाहिए, सेंटर से होता हुआ। तो इसने बोला सारे कॉर्ड, अब ए भी तो कॉर्ड है लेकिन इसको डायमीटर नहीं बोल सकते, तो सारे कॉर्ड जो वो डायमीटर नहीं हो सकते, बल्कि एक ही कॉर्ड जो डायमीटर है उसको ही जो वो कॉर्ड बोला जा सकता है। Largest chord in the circle is called diameter, ठीक है। तो फर्स्ट तो बिल्कुल गलत स्टेटमेंट है। नेक्स्ट है diameter is the longest chord in the circle, बिल्कुल सही है, ठीक है। तो फर्स्ट गलत है, सेकंड ट्रू है, ट्रू है। यहाँ पे बोला ओनली स्टेटमेंट is true, तो ये तो गलत है। Only statement B is true, तो बी बिल्कुल सही है, बोथ are false, ये नहीं होगा। Second is the right answer, ठीक है। 51 आ गया यहाँ पे, तो नेक्स्ट चलेंगे 52 की तरफ। तो मैं सोच रहा हूँ नेक्स्ट पार्ट में इसको डिस्कस करेंगे। Thank you.